दोस्तो क्रिकेट में ऐसा बहुत कम देखने के लिए मिलता है कि किसी एक ही बॉलर ने एक ही बैट्समैन को एक ही ओवर के अंदर बार बार चोटीला किया। मगर इस तरह का इंसिडेंस हमें इंगलेंड के खिलाफ तीसरी ओडियाई में देखने के लिए मिला जब मौहमद सिराज ने जौस बटलर को एक ओवर में लगातार तीन बार चोटीला कर दिया। एक्च्वल में हुआ है यूँकि मौहमद सिराज जब टीम का उन्निस वावर डालने के लिए है तो दूसरी गेंद बाउंसर की वज़े से उनके हेलमेट पे जा लगी जिसके कारण विजियो को ग्राउंड में भाग के आना पड़ा फिर तीसरी गेंद पर बॉल जौस के थाई को जा लगी जब बटलर ने का कि कोई दिक्कत वाली बात मिये लेकिन सिराज भाई ने का कि यार ऐसा कैसे विजियो को तो ग्राउंड में आना ही पड़ेगा तो फिर सिराज ने पांच वी बॉल वापस से जौस बटलर के हेलमेट पे दे मारी और बिचारे विजियो